हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। दोस्तों, हम लोगों ने एलटी गणित से संबंधित एक विशेष सीरीज़ चलाई हुई है, जिसके क्रम में हमारे पाँच पार्ट पहले ही अपलोड हो चुके हैं। अगर आपने उन पार्ट्स को नहीं देखा है तो मेरी आप सभी लोगों से निवेदन है कि आप उन पार्ट्स को देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब इसी क्रम में हमारा सिक्स पार्ट इसका आया है, जो कि मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट पर ही आधारित है। दोस्तों, इस वीडियो में हम सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन को मैट्रिक्स की मदद से सॉल्व करना सीखेंगे। इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हैं, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं लीनियर इक्वेशन के बारे में। देखिए, लीनियर का मतलब होता है जिसमें डिग्री आपकी वन होती है। तो सपोज करो आपका x प्लस टू बराबर ज़ीरो, ये एक एग्जांपल है लीनियर इक्वेशन का, क्योंकि इसमें x की पावर आपकी वन है तो इसकी डिग्री वन है। तो अगर आपके पास एक लीनियर इक्वेशन है विथ वन वेरिएबल, तो इसमें हमें इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए, यानी कि यूनिक सॉल्यूशन निकालने के लिए एक ही लीनियर इक्वेशन की आवश्यकता पड़ती है। लेकिन सपोज करो अगर मैं कहूँ x प्लस वाई बराबर टू, तो ये आपका एक लीनियर इक्वेशन है जिसमें दो वेरिएबल हैं। ओके, तो क्योंकि इसमें दो वेरिएबल हैं तो अगर मुझे इसमें यूनिक सॉल्यूशन चाहिए, यूनिक का मतलब है कि इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही सॉल्यूशन हो, तो मुझे एक और इक्वेशन की आवश्यकता पड़ेगी। लेट सपोज करो मैं लिख लेता हूँ टू एक्स प्लस वाई बराबर थ्री मान लेता हूँ, लेट सपोज। तो ये आपका क्या है, यूनिक सॉल्यूशन को प्राप्त करने के लिए आपको कम से कम दो इक्वेशंस की आवश्यकता होगी, या हम कहेंगे कि भाई दो इक्वेशन दो वेरिएबल के लिए जरूरी है। ओके, अदरवाइज अगर, अगर आपके पास सिर्फ एक ही इक्वेशन है तो यानी इसके क्या होंगे, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन हो सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान दें तो ये जो दोनों इक्वेशन है वो मिलके बनाती है सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन, ठीक है ना। इसी के बारे में हमने डिस्कस करना है। तो दोस्तों सपोज करो हमारे पास अगर एन वेरिएबल हो जाए, अगर सपोज करो दोस्तों अगर हमारे पास एन वेरिएबल हो जाए तो हमें एन इक्वेशंस की जरूरत पड़ेगी, तो उसको हम क्या बोल देंगे, the system of linear equation with n variable. तो अगर आप इसको रिप्रेजेंट करें तो आप इसको इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, A one one, A one two, X two से लेकर आपका कितना जाएगा, A one N X N, let बराबर क्या हो जाएगा, बी वन। ओके, इसके बाद ये हो सकता है A one two, sorry A two one X one, A two two X two से लेकर आपका कितना हो जाएगा, A two N X N बराबर हो जाएगा B two, and so on, ये चलता रहेगा। और लास्ट में हम लिख देंगे यहाँ पर A M one X one, A M two X two से लेकर ये हो जाएगा A M N X N is equal to हो जाएगा आपका B N. Okay, so this is a system of linear equation, okay, with n variable. Okay, तो अगर हम इसको रिप्रेजेंट करना चाहें तो हम इसको इजीली मैट्रिक्स फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको पहला, अगर आप मेरा चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें हमने बताया था कि भाई मैट्रिक्स एक रिप्रेजेंटेशन का तरीका है, it is convenient way of representing और स्टोरिंग अ डाटा, ठीक है ना। तो आप उसको कन्वीनियंट वे में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये आपका एक तरीके से कहता है कि भाई स्पेस बचाता है, है ना।
A two n and so on. आप ये हो जाएगा A M one, A M two और ये हो जाएगा ए एम एन। ठीक हो गया। तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, एक्स वन एक्स टू से लेके हो जाएगा आपका एक्स एन बराबर हो जाएगा बी वन बी टू से लेकर बी एन। ओके, तो एक्चुअली ये आपकी एम क्रॉस एन की मैट्रिक्स है, ये आपकी कॉलम मैट्रिक्स है जिसमें एन रोज है और आपका एक कॉलम है। सिमिलरली ये भी आपकी क्या है, एक कॉलम मैट्रिक्स है जिसमें एन रो और एक, एक ही कॉलम है। ठीक, तो अगर मैं इसको कैपिटल ए मानूं, इसको मैं एक्स मानूं और इसको मैं बी मानूं, तो ए एक्स बराबर आपका क्या है, बी है। ठीक, तो अब आपने जो एक सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन है, यानी कि आपके पास ये अननोन वेरिएबल है एक्स वन एक्स टू से लेकर एक्स एन, इनकी वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो इसकी क्या-क्या टेक्निक्स हो, हो सकती हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों अब हम जो लीनियर इक्वेशन है उसको भी हम फर्दर कैटेगराइज कर सकते हैं। जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया था भाई ए एक्स बराबर B, it is a system of linear equation, लेकिन इनको भी हम फर्दर आगे जाके कैटेगराइज कर सकते हैं होमोजीनियस और नॉन होमोजीनियस में, ठीक है ना। तो ए एक्स बराबर B is a example of non homogeneous linear equation. अगर दोस्तों अगर ए एक्स बराबर अगर जीरो हो जाए, यानी जीरो का मतलब यहाँ पर जीरो मैट्रिक्स से है, तो ये आपका होमोजीनियस बन जाएगा। ओके, आप इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे कि अगर यानी इसका मतलब यह है कि अगर b अगर सारे एलिमेंट जीरो हो जाए, इसको हम इस तरह से भी कह सकते हैं भाई two x plus three y plus four z बराबर अगर जीरो हो जाए, ओके, यानी इधर राइट वाला पार्ट पूरा अगर जीरो हो जाए तो ये होमोजीनियस बन जाएगा। अदरवाइज ये क्या रहेगा, नॉन होमोजीनियस रहेगा। देखिए होमोजीनियस का मतलब ये है कि प्रत्येक जो टर्म होता है उसकी पावर सेम रहनी चाहिए। Like x square plus y square plus x y बराबर zero, it is an example of homogeneous, क्योंकि इसकी पावर टू है, इसकी पावर टू है, इन दोनों की मिला के भी आपकी क्या आती है, टू आती है। लेकिन अगर मैं लिखूं x square plus y square बराबर टू लिख दूं तो यहाँ पर इसकी पावर टू है, इसकी पावर टू है, लेकिन यहाँ पर टू एक्स की पावर जीरो के टर्म में हम इसको लिख सकते हैं, तो यहाँ पर आपकी पावर जीरो हो जाती है, तो ये एग्जाम्पल बन जाता है नॉन होमोजीनियस का। तो सिंपल सी बात है कि आपके पास नॉन होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन तब होगी जब आपका जो ये राइट साइड वाला पार्ट है ये नॉन जीरो होगा, यानी अगर b की वैल्यू जीरो मैट्रिक्स के बराबर नहीं है तो इसका मतलब ये है कि ये नॉन होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन है। अब हम इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अब देखिए दोस्तों हम बात करते हैं इसके क्राइटेरिया फॉर कंसिस्टेंसी। देखिए कंसिस्टेंसी का मतलब ये है कि लेट सपोज करो आपके पास ए एक्स बराबर बी एक नॉन होमोजीनियस इक्वेशन है जहां पर आपकी एम लीनियर इक्वेशन और एन वेरिएबल हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि अगर x की वैल्यू, अगर x का कोई सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है, अगर x का सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है तो ये आपका कंसिस्टेंट होगा। ओके, तो this is the criteria for consistency. X का अगर सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है तो वो आपका कंसिस्टेंट है, अदरवाइज वो क्या कहलाएगा, इनकंसिस्टेंट कहलाएगा। ओके, यानी तो सिस्टम ऑफ linear equation आपका क्या कहलाएंगे, इनकंसिस्टेंट कहलाएंगी। इस चीज़ को आप ध्यान में रखना है कि the system of equation having solution, अगर उनका सॉल्यूशन है तो वो कंसिस्टेंट है, अगर उनका सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करता है तो वो इनकंसिस्टेंट। अब देखिए बात करते हैं सॉल्यूशन की, तो सॉल्यूशन को भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है यूनिक सॉल्यूशन, ओके, एक होता है इनफाइनाइट सॉल्यूशन, ठीक है। तो आप कंसिस्टेंसी के क्राइटेरिया को भी दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, एक होगा यूनिक सॉल्यूशन, एक होगा इनफाइनाइट सॉल्यूशन, ठीक है ना, और एक होगा इनकंसिस्टेंट। इनकंसिस्टेंट का मतलब होगा नो सॉल्यूशन, ठीक। तो अब हम एक काम करेंगे, डिस्कस करेंगे कि भैया ए एक्स बराबर बी में कब यूनिक सॉल्यूशन होगा, कब इनफाइनाइट सॉल्यूशन होगा और कब नो सॉल्यूशन होगा, ठीक। पहले दो केस आपके कंसिस्टेंसी के हैं और जो लास्ट वाला केस है वो आपका इनकंसिस्टेंसी का है। तो अब देखते हैं भाई क्राइटेरिया फॉर कंसिस्टेंसी। तो दोस्तों लेट्स सपोज करो हमारे पास ए एक्स बराबर बी आपके पास एक नॉन होमोजीनियस linear equation का सिस्टम है जहां पर आपके एन वेरिएबल्स हैं और एम इक्वेशन है। इसमें आपकी एम इक्वेशन है और एन वेरिएबल है, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले हम चेक करेंगे कि भैया determinant of A does not equals to zero आता है या नहीं आता है। अगर determinant of A does not equals to zero है तो इसका मतलब है कि ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, ओके। अगर determinant of A does not equals to zero है, इसका मतलब है कि ए आपका क्या है, नॉन सिंगुलर है। नॉन सिंगुलर का मतलब ये है कि उसका determinant does not equals to zero के बराबर आना चाहिए, तो ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा क्योंकि ए इनवर्स की वैल्यू होती है adjoint of A upon determinant of A, okay. तो अगर ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा तो हम क्या करेंगे, इसको ए इनवर्स से प्री मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ओके। हम क्या करेंगे, ए इनवर्स से प्री मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ से देखिए एसोसिएटिव लॉ लगेगा, तो एक्स बराबर आपका क्या हो जाएगा, ए इंटू ए इनवर्स बराबर होगा आई, तो A inverse B, so hence x is equal to हो जाएगा A inverse B, okay. So this is a solution, okay. तो अगर आपका determinant of A does not equal to zero है तो यहाँ पर इसका मतलब है कि ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, तो x is equal to A inverse B होगा, which will give us a unique solution, okay. यहाँ पर ये चीज़ ध्यान में रखने वाली बात है कि ए इनवर्स एग्जिस्ट जब करेगा तो ये सिस्टम ऑफ linear equation हमें हमेशा क्या देता है, यूनिक सॉल्यूशन देगा। इसका मतलब ये कंसिस्टेंट तो है ही, कंसिस्टेंट तो है ही, लेकिन साथ में ये क्या देगा, यूनिक सॉल्यूशन देगा। अब बात करते हैं दोस्तों, सपोज करो कि अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर जीरो आ जाए, इसका मतलब ए आपकी सिंगुलर निकल आए, तो उस केस में क्या होगा, तो उस केस में हम दोस्तों adjoint of A find out करेंगे, ठीक है ना। Adjoint of A into B हम फाइंड आउट करेंगे। पहले हम एडजॉइंट ऑफ ए निकालेंगे, उसका मल्टीप्लाई कर देंगे बी से। अगर वो भी जीरो के बराबर आ जाता है तो इसका मतलब ये है कि सिस्टम हैव इनफाइनाइट सॉल्यूशन, ध्यान रहेगा, ठीक। इसका केस क्या है कि भैया इसमें क्या रहेगा, इनफाइनाइट सॉल्यूशन होगा। और अगर तीसरा केस हम देखें कि फिर से अगर अब एडजॉइंट ऑफ बी Adjoint of A into B does not equal to zero आ जाता है तो इसका मतलब ये है कि सिस्टम में नो सॉल्यूशन है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। This is the criteria for inconsistency. Okay, तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे कि भाई अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर ज़ीरो आ जाता है तो आपको चेक करना है adjoint of A into B. अगर adjoint of A into B बराबर भी ज़ीरो आता है तो इस सिस्टम के इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होंगे, और अगर adjoint of A into B does not equal to zero आता है तो ये आपका नॉन सॉल्यूशन को रिप्रेजेंट करेगा और वो क्या कहलाएगा, इनकंसिस्टेंट कहलाएगा, ठीक है ना। तो आपने यहाँ पर से देखा कि भाई ए एक्स बराबर बी है, अगर determinant of A does not equal to zero है तो इसका मतलब ये है कि इसमें सॉल्यूशन है, लेकिन कैसा सॉल्यूशन है, यूनिक सॉल्यूशन है। ओके, जो आपका आंसर आएगा वो यूनिक आएगा, ठीक। लेकिन दूसरे में अगर आपका डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर जीरो आ जाता है तो आपको क्या चेक करने की जरूरत है, adjoint of A into B check करने की जरूरत है। अगर वो भी जीरो आता है तो सॉल्यूशन तो एग्जिस्ट करेगा, लेकिन क्या होंगे, इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे। तीसरा केस यह है कि भाई अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर जीरो है लेकिन adjoint of A into B बराबर अगर नॉन जीरो है तो इसका मतलब है कि यहाँ पर कोई भी सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करता है। तो this is the criteria for consistency for non homogeneous linear equation. Okay, इसके बाद दोस्तों बात करते हैं होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन की। मैंने आपको पहले ही बताया कि भाई ए एक्स बराबर अगर जीरो आ जाए तो वो क्या कहलाता है, होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन कहलाता है। तो दोस्तों इसमें भी आपके दो क्राइटेरिया हैं, एक तो होगा आपका कंसिस्टेंसी, ठीक है ना, कंसिस्टेंसी, और कंसिस्टेंसी के अंदर दो होंगे आपका, क्या होगा, एक होगा फाइनाइट सॉल्यूशन और एक क्या होगा, इनफाइनाइट सॉल्यूशन होगा। देखिए दोस्तों इसमें नो सॉल्यूशन का कोई चक्कर एग्जिस्ट नहीं करेगा, क्योंकि आप जानते हैं भाई अगर सपोज करो two x plus three y plus four z बराबर अगर जीरो है तो एक सॉल्यूशन इसमें हमेशा एग्जिस्ट करेगा कि भाई एक्स बराबर जीरो, वाई बराबर जीरो और जेड बराबर जीरो। तो होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन हमेशा एग्जिस्ट करता है। अब बात हमें ये पता करनी होती है कि भाई वो यूनिक है या इनफाइनाइट है, ठीक है। तो यहाँ पर सारा खेल चलेगा यूनिक या इनफाइनाइट का। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर भी दो केस बनेंगे कि अगर determinant of A does not equal to zero है तो ए इनवर्स क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा। अगर ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा तो हम ए इनवर्स से प्री मल्टीप्लाई कर देंगे, तो A inverse into A x बराबर हो जाएगा ए इनवर्स जीरो। तो यहाँ पर A inverse into A x बराबर हो जाएगा null matrix, that is I x बराबर जीरो, तो x बराबर हो जाएगा जीरो। तो इट सिंपली मीन्स दैट कि सिस्टम हैव यूनिक सॉल्यूशन, और वो जो सॉल्यूशन होगा वो क्या होगा, x बराबर जीरो, y बराबर जीरो और z बराबर जीरो। तो यहाँ पर कंसिस्टेंसी तो है वो हमेशा रहेगी, होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन हमेशा कंसिस्टेंस रहती है, ये ध्यान में रखना, वो कभी भी इनकंसिस्टेंट नहीं हो सकती। तो जो दूसरा केस होगा, दूसरे केस में क्या होना चाहिए कि भाई डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर अगर जीरो आ जाता है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए अगर बराबर जीरो आ जाता है तो adjoint of A into B वो तो जीरो आना ही आना है, क्योंकि यहाँ पर जो बी की वैल्यू है वो ऑलरेडी क्या है, जीरो दी हुई है। तो आपको इसको चेक करने की जरूरत नहीं है कि भाई आपको सिर्फ क्या चेक करना पड़ेगा कि भाई डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर जीरो है कि नहीं है। तो ऑब्वियस सी बात है भाई एडजेंट ऑफ ए, क्योंकि बी तो यहाँ पर जीरो है ही, तो वो जीरो आना ही है। तो ये किसकी कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, इनफाइनाइट सॉल्यूशन की, इनफाइनाइट सॉल्यूशन की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। इसका मतलब है कि होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन हमेशा कंसिस्टेंट होती है, बस उसमें पता लगाना होता है कि वहां पर यूनिक सॉल्यूशन है या फिर इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। So this is the criteria for consistency of homogeneous linear equation. अब दोस्तों बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जिसको हमने ध्यान में रखना है कि भाई solution of a system of linear equation by reducing them to the echelon form. देखिए Echelon फॉर्म की मदद से हम इसको बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं। लेट सपोज करो हमारे पास जो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का है वो ए एक्स बराबर बी की फॉर्म में है, जहां पर ए आपकी क्या है, कोफिशिएंट मैट्रिक्स है, एक्स आपकी क्या कहलाती है, कॉलम मैट्रिक्स, और B is also a column matrix. ठीक हो गया ना। तो हम यहाँ पर एक काम करते हैं, जैसे एक और हम मैट्रिक्स को इंट्रोड्यूस करते हैं जिसको हम बोलते हैं ऑगमेंटेड मैट्रिक्स, दैट इज इस तरह से हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं। ए और बी को हम साथ लिख लेते हैं तो ये क्या बन जाती है, ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बन जाती है, A U G M E N T E D, augmented matrix. Okay, तो अब यहाँ से हमारा जो खेल है वो स्टार्ट होता है। इसको आपने ध्यान में रखना है कि जब हम इसको बनाएंगे इस मैट्रिक्स को, तो हम इसी के अकॉर्डिंग हम, अ, जो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन है वो हम निकालने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम इनको Echelon फॉर्म में रिड्यूस करने की कोशिश करेंगे ताकि हमें इनकी रैंक मिल जाए। तो यहाँ पर जो सारा खेल है दोस्तों किसका है, रैंक का है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप ध्यान में रखना है कि जो ऑगमेंटेड मैट्रिक्स की अगर रैंक है, अगर सी की रैंक दोनों के बराबर है तभी यहाँ पर आपका सॉल्यूशन क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा, अदरवाइज इसका सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है ना। तो रैंक ऑफ सी बराबर रैंक ऑफ ए होना चाहिए। अगर आपका rank of C does not equal to rank of A है तो इसका मतलब ये है कि नो सॉल्यूशन। ओके, इस चीज को आप ध्यान में रखेंगे कि एक रैंक ऑफ सी अगर रैंक ऑफ ए के बराबर नहीं आती है तो इसका मतलब है कि भाई नो सॉल्यूशन, यानी वहां पर कोई भी सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक। अब यहाँ पर अगर रैंक ऑफ सी बराबर रैंक ऑफ ए है तो यहाँ पर भी दो क्राइटेरिया हैं। लेट सपोज करो मैं यहाँ पर इस तरह से डिवाइड कर देता हूं कि भाई लेट सपोज करो रैंक ऑफ सी बराबर रैंक ऑफ ए बराबर एन आ जाता है। एन यहाँ पर क्या है, नंबर ऑफ अननोन वेरिएबल, जैसे एक्स वन एक्स टू से लेकर आपका क्या है एक्स एन है, तो एन आपके क्या है नंबर ऑफ अननोन वेरिएबल है, ठीक है ना। और एक होगा कि भाई रैंक ऑफ सी बराबर रैंक ऑफ ए तो है लेकिन वो लेस देन एन आ जाए, ठीक। तो इस केस में क्या होगा, तो अगर वो बराबर एन आएगा तो यहां पर क्या होगा, यूनिक सॉल्यूशन होगा। फिर से वही कि भाई रैंक ऑफ सी बराबर आ जाए rank of A, rank of C rank of A बराबर आ जाए नंबर ऑफ अननोन वेरिएबल के बराबर, तो यानी हम कहेंगे कि यहाँ पर क्या है, यूनिक सॉल्यूशन है। लेकिन अगर वो लेस देन एन आ जाए, रैंक ऑफ सी और रैंक ऑफ ए तो बराबर हो लेकिन लेस देन एन आए, तो यहाँ पर क्या आएगा भाई, इनफाइनाइट सॉल्यूशन, यानी कि ट्राइवल सॉल्यूशन। ओके, तो यहाँ पर बहुत सिंपल सा रूल है इसका कि भाई आपको क्या करना है, रैंक ऑफ सी और रैंक ऑफ ए को चेक करना है। Rank of C can not be less than rank of A, या वी कैन से दैट कि भाई जो रैंक ऑफ सी और रैंक ऑफ ए को हमेशा बराबर होना चाहिए। अगर वो दोनों के दोनों डिफरेंट हैं तो भाई सीधी सीधी सी बात है कि वहां पर क्या आएगा, नो सॉल्यूशन आएगा। तो इस क्राइटेरिया से हम Echelon फॉर्म की मदद से हम solution of सिस्टम ऑफ linear equation को फाइंड आउट करते हैं। ओके दोस्तों, ये जो चीज़ें हमने पढ़ी थी ए एक्स बराबर बी के लिए थी, जो कि आपकी नॉन होमोजीनियस इक्वेशन है। लेकिन सपोज करो आपकी अगर होमोजीनियस इक्वेशन हो तो क्या करना पड़ेगा, आप खुद ही दिमाग लगाइए, अगर यहाँ पर जीरो हो जाता है तो ऑगमेंटेड जो मैट्रिक्स है वो ए के बराबर हो जाएगी, क्योंकि भाई सीधी सीधी बात है कि भाई ए इस तरीके की हमारी ऑगमेंटेड मैट्रिक्स है, तो अब यहाँ पर आपको रैंक ऑफ सी निकालने की जरूरत नहीं, आपको सिर्फ रैंक ऑफ ए से मतलब होना चाहिए। तो भाई सीधी सीधी सी बात है कि भाई हमेशा हमें तो पता है कि भाई ए एक्स बराबर जीरो है तो होमोजीनियस इक्वेशन का तो हमेशा सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है। तो इसके भी क्या होंगे, सिर्फ दो केस होंगे, या तो यूनिक सॉल्यूशन होगा या फिर आपका क्या होगा, हम कहेंगे कि भाई इनफाइनाइट सॉल्यूशन होगा। तो भाई रैंक ऑफ ए अगर less than less than N आ जाए, what is N, N का मतलब है नंबर ऑफ अननोन वेरिएबल, जितने भी अननोन वेरिएबल है, तो यहाँ पर आपके क्या होंगे, इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे। ओके, यहाँ पर क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट सॉल्यूशन होगा। लेकिन अगर रैंक ऑफ ए बराबर अगर एन आ जाए तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पर क्या है, यूनिक सॉल्यूशन है, जो कि ट्राइवल सॉल्यूशन इसका कहलाता है। और जो ट्राइवल सॉल्यूशन इसके अंदर होता है वो क्या होता है, एक्स बराबर जीरो, वाई बराबर जीरो और जेड बराबर जीरो। देखो इनकंसिस्टेंसी का क्राइटेरिया तो इसमें है ही नहीं, तो इसमें हमें ऑगमेंटेड मैट्रिक्स अगर हम बनाते भी हैं तो हमें सिंपली क्या करना पड़ेगा, रैंक ऑफ ए निकालना पड़ेगा, रैंक ऑफ ए से ही सारा काम हो जाएगा। ठीक, इससे पहले जो हमने देखा था नॉन होमोजीनियस इक्वेशन के लिए देखा था, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो दोस्तों इस पर बेस हम एक क्वेश्चन कर लेते हैं, इससे हमें बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। हमारे पास एक नॉन होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन है जिसमें तीन वेरिएबल हैं। ओके, हमें क्या करना है, इसको Echelon फॉर्म की मदद से इस मैट्रिक्स का अगर सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है तो वो फाइंड आउट करना है। ठीक, तो हम इसको कैसे करेंगे, हम इसको सबसे पहले ए एक्स बराबर बी की फॉर्म में लिखेंगे, जहां पर ए आपकी कोफिशिएंट मैट्रिक्स है, तो आप इसको इजीली निकाल सकते हैं, आपने ऑलरेडी पढ़ा होगा ये टॉपिक, अगर नहीं भी पढ़ा तो कोई बात नहीं, समझ में आ जाएगा, बहुत सिंपल है। ये आपकी क्या हो गई, ए हो गई, एक्स की जगह पर आपका आएगा एक्स वाई जेड और बी की जगह पर आ जाएगा आपका माइनस थ्री माइनस टू और सेवन। ओके, ठीक, तो यहाँ पर सबसे पहले हमें ज़रूरत है सी की, सी होता है आपका ए, इस तरीके से हम इसको लिखते हैं। ठीक, ए कॉलन बी, तो यहाँ पर हम इसको इस तरह से लिख लेंगे, भाई ये सी है, सी की वैल्यू इस तरीके से आ जाएगी, सी यहाँ पर है ए, ए आपका ये है one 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 three one minus two two four seven और इस तरीके से बन जाएगा minus three minus two and seven. Okay, अब हम एक काम करेंगे, यहाँ से हम इसको Echelon फॉर्म में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। Echelon फॉर्म हमने अभी रिसेंटली जो पिछली वीडियो थी आपको बताया था भाई किस तरीके से Echelon फॉर्म में हम इसको कन्वर्ट करते हैं। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले मैं इसको जीरो करता हूँ और इसको जीरो करता हूँ। तो मैं कैसे करूँगा भाई, आर टू में से मैं थ्राइस आर वन माइनस कर दूंगा, ठीक है ना। And at the same time मैं एक काम करता हूँ भाई, आर थ्री में से ट्वाइस आर वन भी माइनस कर देता हूँ, समय बच जाएगा। तो क्या होगा ज़रा देख लेते हैं। ये हो जाएगा one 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 और यहाँ पर हो जाएगा minus three that is zero, ये भी हो जाएगा ज़ीरो। इसमें से आपने क्या करना है, थ्राइस आर वन करना है, तो वन में से अगर आप थ्री माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू और ये हो जाएगा माइनस फाइव एंड तीन तिया होता है नौ, नौ में से दो गया आपका कितना हो जाता है सेवन, ठीक। इसी तरह से आर थ्री में से आप ट्वाइस माइनस करेंगे तो ये टू हो जाएगा और फिर ये आपका कितना हो जाएगा five and then this is three two जाता है सिक्स, सिक्स और सात और छः हो जाता है तेरह, ठीक हो गया ये है, ठीक। अब एक काम करते हैं, देखो यहाँ पर भी मुझे ज़ीरो, यहाँ पर भी मुझे ज़ीरो लाना है, देखो एक ज़ीरो हो गए, फिर यहाँ पर भी मुझे ज़ीरो लाना है, तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर आर थ्री में मैं are to को ऐड कर देता हूँ। तो आर थ्री में are to को ऐड करूँगा तो दोस्तों ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one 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 zero minus two minus five, इसको तो ऐसे एज it is रहने दो, हो जाएगा थ्री सेवन और यहाँ पर आप ऐड करिए ये हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो और ये फिर ज़ीरो हो गया, ठीक, और यहाँ पर हो गया आपका सत्रह तीन होता है बीस, ठीक हो गया। बस देखिए अभी फॉर्म हो गई आपकी Echelon फॉर्म, अब आप इसको फर्दर रिड्यूस नहीं कर सकते, यहाँ पर आप एक्स्ट्रा जीरो नहीं ला सकते। तो देखिए सबसे पहले ये सी है, अगर आप सी देखें तो सी की रैंक कितनी दिखती है, number of non zero row. देखिए मैंने आपको बताया था कि number of non zero row in a echelon form of matrix, तो ये भी Echelon फॉर्म है। तो Echelon फॉर्म में आप देख सकते हैं number of non zero row कितनी है, साफ साफ आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, देखिए rank of C, rank of C आपको दिख रहा है तीन, एक दो तीन। लेकिन अगर आप रैंक ऑफ ए की बात करें तो रैंक ऑफ ए यानी सिर्फ इस मैट्रिक्स की बात हो रही है, तो इसमें कितनी है, एक और दो, दो रो हैं इसमें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भाई रैंक ऑफ ए तो टू है, लेकिन रैंक ऑफ सी आपकी थ्री है। तो rank of A does not equals to rank of C है, तो इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का कोई भी सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा। ओके, क्योंकि मैंने पहले ही बताया था कि भाई जो क्राइटेरिया है कि भाई रैंक ऑफ सी और रैंक ऑफ ए को तो बराबर होना चाहिए। हाँ, अगर वो less than number of variables हैं तो भाई क्या होगा, सिस्टम हैज इनफाइनाइट सॉल्यूशन, लेकिन अगर वो बराबर नंबर ऑफ वेरिएबल है तो system have unique solution, unique solution उसका एग्जिस्ट करेगा। तो ये क्वेश्चन आपके आई होप कि अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसके बाद दोस्तों बड़ा important Cramer's rule, Cramer rule भी एक और हम कह सकते हैं एक विधि है जिसकी मदद से हम सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हैं, उनका सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये मेथड बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है जब हमारे पास system of equation with three variable रहती है। तो मैं उसी पर आपको Cramer Rule को समझा देता हूँ। तो इसको आप किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, लेट सपोज करो हमारे पास इक्वेशन है या सिस्टम ऑफ इक्वेशन है विद थ्री वेरिएबल, ओके, बराबर है D one, A two x plus B two y plus C two z बराबर है डी टू और A three x plus B three y plus C three z बराबर है डी थ्री। ठीक हो गया। तो आप इसको किस तरह से लिखेंगे, इस तरह से लिखेंगे, A x plus A x बराबर डी, या आप एक काम करिए एक्स बराबर बी मान लो, चलो ठीक है ना। तो अब सबसे पहले जो ये ए वाला पार्ट है इसको हम यहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल जी से। तो कैपिटल डी यानी इसका अगर आप डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो ये आएगा A one A two A three B one B two B three C one C two C three. इसको हम इसके डिटर्मिनेंट को इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक। इसके बाद हम दोस्तों फाइंड आउट करते हैं डी वन। डी वन में आपको क्या करना होता है कि जो पहला कॉलम है, पहले कॉलम को इससे आप रिप्लेस कर देंगे। तो आप रिप्लेस करेंगे तो क्या आएगा बताओ, D one D two D three और बाकी को एज इट इज रहने देंगे, B one B two B three C one C two C three. Okay, इसी तरह से आप निकालेंगे डी टू। डी टू में आपको क्या करना पड़ेगा, सेकंड वाले कॉलम को इससे रिप्लेस कर देंगे। तो ये हो जाएगा देखिए A one A two A three और यहाँ पर हो जाएगा D one D two D three and C one C two C three. इसी तरह से आप क्या निकालेंगे, डी थ्री निकाल लेंगे। डी थ्री में आपको क्या करना पड़ेगा, तीसरे कॉलम को आप इससे कॉलम मैट्रिक्स से रिप्लेस कर देंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा, देखिए बहुत ईजी है, A one A two A three and B one B two B three and D one D two D three. Okay, तो अगर हमें x की वैल्यू को फाइंड आउट करना है, देखिए मुझे x की वैल्यू को फाइंड आउट करना है, तो that, that is simply D one upon D. देखिए कितना इजी है, हम डायरेक्टली x की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी बताओ, D one upon D. Y की वैल्यू क्या होगी बताओ, डी टू अपॉन डी। इसी तरह से z की वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, डी थ्री अपॉन डी। ठीक हो गया। तो ये आपका है Cramer rule. Cramer rule की मदद से हम एक्स वाई जेड को हम इजीली निकाल सकते हैं। तो अब यहाँ पर बताइए क्राइटेरिया फॉर कंसिस्टेंसी क्या होना चाहिए। क्राइटेरिया फॉर कंसिस्टेंसी यही होगा कि भाई d does not equal to क्या होना चाहिए, जीरो। अगर d की वैल्यू नॉन जीरो है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर आपका कैसा सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा, यूनिक सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा। ओके, लेकिन अगर सपोज करो d बराबर जीरो हो जाए, तो d बराबर जीरो में अगर d1 बराबर d2 बराबर d3 भी जीरो हो जाते हैं तो इस सिस्टम में फिर से इनफाइनाइट सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेंगे। Okay, d does not equal to zero है तो यूनिक सॉल्यूशन, लेकिन अगर d बराबर जीरो है तो d1, d2, d3 भी तीनों के तीनों जीरो होने चाहिए, तभी जाके सिस्टम क्या कहलाएगा, कंसिस्टेंट कहलाएगा, और इसमें क्या होंगे, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होंगे। लेकिन अगर सपोज करो d1 बराबर जीरो है तो d1 और d2 और d3 में से कोई भी एक अगर नॉन जीरो निकल जाए या दो निकल जाए तो उस समय पे नो सॉल्यूशन की कंडीशन आ जाएगी, यानी इनकंसिस्टेंसी की कंडीशन आ जाएगी।
ओके, तो बहुत सिंपल सा रूल है Cramer rule. Cramer rule वहाँ पर बहुत ज़्यादा वाइटल हो जाता है जहाँ पर हमारे पास system of equation having three variable, जहाँ पर तीन वेरिएबल वाली इक्वेशन रहती है, तो हम बहुत ईजी से हम एक्स वाई जेड की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं। आपने सबसे पहले डी निकालना है। डी के आपको परिभाषा पता है, it is a determinant और you can say it is a determinant of coefficient matrix. उसके बाद डी वन में आपने क्या करना है, it is again another determinant. When जो पहला जो कॉलम है कोफिशिएंट मैट्रिक्स का उसको हम रिप्लेस कर देते हैं इस कॉलम मैट्रिक्स से, यानी D one D two D three. तो इसी तरह से आप कैपिटल डी टू और कैपिटल डी थ्री निकाल सकते हैं। बस आपने क्या करना है, एक्स बराबर D one upon D, Y बराबर D two upon D, Z बराबर डी थ्री अपॉन डी। और इसके बाद आप इसके इन क्राइटेरिया को भी इजीली चेक कर सकते हैं। अगर d does not equal to zero है तो यूनिक सॉल्यूशन, d बराबर जीरो है तो d one D two D three तीनों को चेक करेंगे, तीनों जीरो आते हैं तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन। अगर d बराबर जीरो और इन तीनों में से एक भी नॉन जीरो अगर आ गया तो इसका मतलब है कि नो सॉल्यूशन, ठीक है ना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। I hope कि ये टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। इस पर बेस्ड आप कई सारे क्वेश्चंस कर सकते हैं। Cramer Rule बहुत ज़्यादा ईजी है। आप चाहें तो अपने जो system of linear equation three variable NCERT की बुक में बहुत सारे क्वेश्चंस आपको इस पर बेस मिल जाएंगे। आप उन क्वेश्चंस को Cramer Rule की मदद से सॉल्व करने का प्रयास करिएगा। जितने क्वेश्चन करेंगे आप उतनी ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस बढ़ती चली जाएगी। तो अभी मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट में कुछ टॉपिक्स और हैं, उनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.